आप सभी का एक बार फिर स्वागत है एस पी एन नाइन के इस खास कार्यक्रम में और मैं हूं आपके साथ फरहान। नागरिकता संशोधन कानून को लेकर जो विरोध प्रदर्शन चल रहे हैं, उसको लेकर भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के लगातार गलत बयान आ रहे हैं, गलत बयानबाजी हो रही है। उन बयानों को लेकर आलोचना भी की जा रही है, लेकिन अब तक भाजपा के किसी भी शीर्ष नेता ने उन बयानों की निंदा नहीं की है और ना ही ऐसे किसी नेता की निंदा की है जो इस तरह के बयानों को दे रहे हैं। चाहे आप कपिल मिश्रा की बात करें या अन्य तमाम नेता हैं, दिलीप घोष हो गए, इन लोगों ने लगातार बेहुदा बयान दिए हैं, बेतुके बयान दिए हैं, जिनकी निंदा हो रही है। और यदि उनके इन बयानों की व्याख्या की जाए, व्याख्या आपके सामने पेश की जाए, तो उसके बहुत ही अलग-अलग मतलब निकलते हैं। कभी भी अर्थ का अनर्थ हो सकता है। इस तरह के वह बयान देते हुए नजर आ रहे हैं। आपको बीते दिनों की बात याद होगी, भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं kailash vijayvargiya, जिनके पुत्र एक बार आपने देखा होगा क्रिकेट बैट से पिटाई करते हुए नजर आ रहे थे, एक सरकारी अधिकारी की पिटाई कर रहे थे। तो kailash vijayvargiya ने किस तरह के संस्कार दिए होंगे वह समझ में आ रहा है। और लेकिन जिस तरह के वह बयान देते नजर आ रहे हैं तो उस पर भी हमें चौंकने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। हमें इस बात को लेकर चौंकना नहीं चाहिए। क्या कहा था kailash vijayvargiya ने बीते दिनों में, आइए हम आपको एक बार बता देते हैं। वह यह कहते नजर आ रहे थे कि उनके यहाँ शायद घर बन रहा है, एक कमरे का निर्माण हो रहा था, वहाँ कुछ मजदूर थे। जब उन्होंने देखा तो वह काफ़ी तादाद में पोहा लिए हुए थे और वह खा रहे थे। तो उन्होंने उनसे पूछा कि आप कहाँ के रहने वाले हैं। शायद उनकी भाषा कुछ अलग थी, पश्चिम बंगाल के हो सकते हैं या फिर आदिवासी क्षेत्र के हो सकते हैं। वह जवाब देने में समर्थ नहीं थे। तो उन्होंने कहा कि मुझे लगा कहीं यह बांग्लादेशी तो नहीं है और इनकी जांच की जाए। इस तरह की बात उन्होंने सामने रखी। चलिए, वह एक चिंता जाहिर कर रहे थे, देश की भलाई करना चाहते थे, लेकिन जिस तरह के उन्होंने वक्तव्य को सामने रखा है कि वह पोहा खा रहे थे इसलिए मुझे लगा कि वह बांग्लादेशी नहीं है, यह काफ़ी निंदनीय है। आप इस देश के अंदर, हमने जैसा कि हर बार कहते हैं, विविधताओं में एकता है। यहाँ आप उनके वेशभूषा से, कपड़ों से यह पता नहीं लगा सकते हैं कि वह कहाँ का है। तमाम तरह की वेशभूषा अपनाते हैं और तमाम तरह के खाने भी खाए जाते हैं, तो यह पता लगाना आसान नहीं है। कई वेशभूषाएं यहाँ की ऐसी हैं जो अन्य देशों से मिलती हुई नज़र आती हैं। कई ऐसे पकवान हैं, खाद्य पदार्थ हैं जिनको देखकर यह लगता है कि शायद वह किसी और देश के पकवान होंगे, लेकिन वह भारत के ही पकवान होते हैं। तो इससे आप यह बिल्कुल नहीं समझ सकते हैं कि आखिर वह व्यक्ति किस देश का है, किस समुदाय का है। यह जानना बहुत ही मुश्किल हो जाता है कपड़े या भोजन को सिर्फ देखकर। लेकिन kailash vijayvargiya ने अपनी पारखी नज़र से यह बिल्कुल जान लिया उनके भोजन को देखकर कि वह व्यक्ति बांग्लादेशी हैं। लेकिन अब तक किसी भी भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेता ने इस बात की आलोचना नहीं की है, लेकिन विपक्षी दल के नेता इसकी आलोचना करते बिल्कुल नजर आ रहे थे। इस दौरान kailash vijayvargiya के इस बयान को लेकर पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamata banerjee ने भी आलोचना की है और तंज कसा है। mamata banerjee ने कहा है कि आखिर kailash vijayvargiya को यह अधिकार किसने प्राप्त करवा दिया कि वह खाने को देखकर, भोजन को देखकर और किसी के वस्त्रों को देखकर यह तय कर ले कि वह किस देश या किस प्रांत से आता है। यह अधिकार उन्हें किसने दे दिया है। mamata banerjee ने साथ में यह भी कहा कि जो बात मैं आपसे कह रहा हूं, किसी के भोजन या वस्त्रों को देखकर आप यह पता नहीं लगा सकते हैं कि आखिर वह किस राज्य से आया है, किस देश से आया है, बल्कि यहाँ की सभ्यता इतनी मिश्रित हो चुकी है कि सब एक दूसरे के रंगों में रंग चुके हैं। इसलिए यह कहने का अधिकार बिल्कुल भी नहीं है kailash vijayvargiya को, और ना ही कहना चाहिए था। यह बहुत ही निंदनीय है। इस वक्त इस संबंध में, इस वक्तव्य के संबंध में kailash vijayvargiya ने अब तक ना ही माफ़ी मांगी है और ना ही भारतीय जनता पार्टी के किसी नेता ने कहा है कि आप माफ़ी मांगिए या आप अपने बयान को वापस ले लीजिए। इसी संबंध में मैं आपको एक बात से और सूचित करा देना चाहता हूं। जब कै-, kailash vijayvargiya के पुत्र एक सरकारी अधिकारी को बल्ले से यानी कि क्रिकेट बैट से उनकी पिटाई कर रहे थे, उस दौरान kailash vijayvargiya को भी मीडिया में आना पड़ा था, रूबरू होना पड़ा था। और जब मीडिया कर्मियों ने kailash vijayvargiya से यह सवाल किया कि आखिर वह क्यों मार रहे थे, तो उन्होंने कहा कि आप कौन हैं, आपकी औकात क्या है। उनको उनकी हैसियत याद दिलाते हुए कहा कि मेरा बेटा तो एक विधायक है और आप एक मामूली से मीडिया कर्मी हैं। तो आप इस अहंकार से ही जान सकते हैं kailash vijayvargiya की कि उनकी सोच किस प्रकार की है, धारणा किस प्रकार की है और वह किस प्रकार की बातें कर सकते हैं। kailash vijayvargiya के इस बयान को लेकर आपकी राय बहुत ही महत्वपूर्ण है और mamata banerjee ने जिस तरह उन पर तंज कसा है उस पर भी अपनी राय देना बिल्कुल भी ना भूलें। कार्यक्रम को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, धन्यवाद।